और QURAN को देखें तो खुदा का नूर ये शब्द आता है। QURAN में सबसे ज्यादा बार अल्लाह का नाम है, लेकिन अल्लाह के बाद पूरे QURAN में एक शब्द बार बार आता है, जो सेकंड हाईएस्ट मैं कह सकता हूं अल्लाह के बाद, वो आता है इल्म। 800 बार QURAN में इल्म शब्द का उपयोग है।